So hi guys welcome back to Ayuribha blog. तो आज हम बहुत इजी प्रोसेस से आप लोग के साथ शेयर करने जा रहे हैं दूध से मलाई और मलाई से घी बनाने का तरीका। तो ये देखिए मेरा एक एक सप्ताह का मलाई है और इसे बनाएँगे हम घी। तो इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है, दूध तो सभी, लगभग सभी के घरों में आता है। उसको गर्म कर करके नॉर्मल सा उसका छाली निकाल दीजिए। ऐसे अगर नॉर्मल नहीं निकलता है तो फ्रिज में रख दीजिए, ठंडा होने के बाद बहुत आराम से निकल जाता है। उसके बाद इसको एक जगह रखते जाइए और इसमें थोड़ा सा दही डाल दीजिए जो छाली आप रख रहे हैं उसमें। इससे ये होता है कि ये जो छाली है वो ख़राब नहीं होता है, फंगस नहीं लगता है इसमें। ये अच्छे तरीके से एकदम सेट रह जाता है दही की तरह। तो देखिए इसमें एक राउंड हम चला चुके हैं, इसमें हल्का पानी का ज़रूरत है, थोड़ा सा पानी जितना ज़रूरत आपको लगे उतना पानी इसमें थोड़ा सा डालिए, बहुत ज़्यादा इसको लिक्विड नहीं करना है। और देखिए ये मेरा मक्खन बन करके हो गया है रेडी। इसको हम किसी दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद फिर हम जो और मेरा बचा है सेम प्रोसेस से सबको इसी तरीके से कर लेंगे। उसके बाद फिर हम एक बार में सारा मक्खन इससे निकाल लेंगे और जो उसमें और दही वाला मात्रा होगा उसको हम दूध का दूध का मात्रा होगा जिसमें मक्खन नहीं होगा वो निकल जाएगा छाछ अलग से। तो ये देखिए इसी तरीके से हम पूरा प्रोसेस कर रहे हैं। इसमें ज़्यादा पानी नहीं देना है, बस लगभग ये मेरा एक के जी के भर छाली होगा, जिसमें हम ढाई तीन सौ ग्राम पानी डाले हैं, बस उससे ज़्यादा पानी नहीं डाले हैं टोटल। थोड़ा पानी इसमें भी डाल दिए हैं। ये देखिए, अब इसको क्या करना है, बस एक चम्मच से या विस्लर से, जो भी आपके पास हो, उससे आप एक साइड में एक ही वे में घुमाते रहें, बस एक ही साइड घुमाते रहें, आपका मक्खन का गोला पूरा रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए धीरे धीरे मेरा मक्खन का गोला बनना रेडी हो गया है। ये मक्खन का गोला बन जाएगा, उसके बाद फिर हम इसको हाथ से निकाल लेंगे। ये देखिए मक्खन का गोला बन गया है, हम निकाल लिए। तो आप लोग देख पा रहे होंगे गाइस, जितना मेरा छाली था लगभग थोड़ा उससे कम मेरा मक्खन बना है। तब इसे ज़्यादा कुछ हमें नहीं करना है, इसमें थोड़ा सा नॉर्मल पानी डाल करके फिर से एक बार हम साफ़ कर लेंगे। ये बहुत अच्छी तरीके से साफ़ हो गया। अब इसको हम चढ़ाएँगे गैस पे और बनाएँगे इसका घी। तो घी का सेल्फ और स्वाद अगर दोनों बरकरार रखना है तो घी बनाने के बाद दो चीज़ों का ध्यान रखना होता है। पहला ये इसका रख रखाव और दूसरा कहाँ आप हम आप रख रहे हैं। इसको साफ़ सुथरा पॉट में रखें, जैसे चीनी मिट्टी का पॉट हो गया या तो फिर शीशे कांच का पॉट हो गया, वो सब में आप रखिए और इसको सेव कर करके आप उसमें रख करके और फिर आप फ्रीज में रखिए। फ्रीज में रखने के बाद आप इसका देखेंगे टेस्ट कभी नहीं ख़राब होगा। ये दो महीना, चार महीना, छः महीना तक भी अगर आप घी फ्रीज में रखते हैं तो बिल्कुल ताज़ा लगेगा, जैसे लगेगा कि आज बनाए हैं। आप बाहर रख करके थोड़ा घी देख लीजिए, सेम घी आप फ्रिज में रख के देखिए, देखिए टेस्ट में कितना अंतर आता है।
उसमें कभी नहीं किसी तरह का स्मेल आएगा। बहुत ही अच्छा एकदम खुशबू सोना सोना पूरे रह जाता है। तो देखिए गाइस धीरे धीरे कर करके मेरा ये घी लगभग बन करके हो गया है रेडी। तब इसको ठंडा होने के बाद किसी बॉल में हम किसी भी पॉट में हम ट्रांसफ़र करेंगे और उसको फिर हम अपना सेफ से फ्रिज में हम घी को रखते हैं, जिसमें कि स्मेल बिल्कुल भी नहीं आता छः छः महीना तक नहीं आता है साल साल भर नहीं आता है। और बिल्कुल अच्छा बनता है। तो अगर मेरा ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। वीडियो में पूरा बने रहने के लिए thank you. आप इसी तरह से हमारा वीडियो देखते रहें, टिप एंड ट्रिक्स हम आपको देते रहेंगे।